नमस्कार दोस्तों आज हम एक बहुत ही इंपोर्टन टोपिक डिस्पेजिया के बारे में बाथ करेंगे डिस्पेजिया का मतलब है खाना खाने या पानी पीने में दिक्कत होना तो पहले हम आज़ती है खाना निगलने के क्या eleven इक्यानिजम है, मुव में रखे खाने को पहले हमारे दांतों से ग्रेंडिंग होती है, फिर जीव उस खाने को हमारी food pipe जानी इसोफेगस में फुश करती है, उसके बाद food pipe से हमारे stomach में एंटर करता है, योदि हमारे दांतों जीव या food pipe में कहीं भी दिक्कत है, तो उससे हम में dysphagia हो सकता है जीव में कमजोरी आने के कारण है मसल जीव जैसे की मायस्थेनिया ग्रेविस जीव में कमजोरी अगर किसी को पहले लकवा हुआ हो उससे भी आ सकती है बिस्वेजिय का सबसे जो में कारण है वो है फूड पाइप के अंदर नर्वींग हो जाना तो हमारी food pipe में किन-किन कारणों से आ सकती है यदि हमारी food pipe में membrane है जिसे कि हम web बोलते हैं उससे हमारी food pipe narrow हो जाती है और खाना-काने में दिखकता सकती है यदि किसी को पहले की reflex रहा हो reflex होने से भी food pipe में structure बन जाता है जिसे कि हम peptic structure बोलते हैं फूट पाइप के टूमर या कैंसर होने से भी डिस्फेजिया हो सकता है, फूट पाइप का कैंसर ओल्ड डिज में एक काफी common cause है डिस्फेजिया का, यदि किसी को फूट पाइप की अलर्जी होती है, जिसे की हम यूसनोफिलिक इससोफजाटिस कहते हैं, इसे यहाँ फूट पाइप का अस्तमा भी कह सकते हैं, उसके अंदर भी फूट पाइप में narrowing आ सकती है, एक बहुती unique condition है अकलेजिया काडिया, उसके अंदर भी डिस्फेजिया हो सकता है, अकलेजिया के अंदर हमारी food pipe के अंदर एक sphincter होता है जिसे के valve भी कह सकते हैं अकलेजिया के अंदर ये valve टाइट होचाता है और खाना खाने में दिक्कत आती है तो यदि किसी को dysphesia होता है तो हम उसको diagnose कैसे करते हैं इसके लिए हमारे पास तीन main test है पहला test है endoscopy endoscopy में दुरूबीन के साथ हम food pipe की जांच करते हैं यदि कोई tumor हो या structure हो endoscopy से उसका पता लग सकता है यदि endoscopy normal है उस case में तो हम barium swallow और manometry करते हैं barium swallow के अंदर patient को एक दवा पिलाते हैं और दवा पीने के बाद patient का x-ray करते हैं और manometry के अंदर नात में एक बारिक tube डाते हैं और food pipe का pressure नाते हैं तो dysphesia का इलास क्या है dysphesia का treatment उसके कारण पर depend करता है यदि food pipe में structure है तो उसको हम डाजेट कर सकते हैं यदि food pipe में tumor है तो उसको operate किया जाता है यदि tumor advanced stage में है तो food pipe में stand डाल सकते हैं ecclesia cardia के case में इसे या तो हम balloon dilate कर सकते हैं या फिर poem जिसे की हम पर oral endoscopic myotomy बोलते हैं poem के दबारा भी इसका इलाज किया जा सकता है eosinophilic isophagitis को हम दवाईयों से इलाज करते हैं यदि दवाईयों से response नहीं आता है तो उसे हम dilate भी कर सकते हैं तो दोस्तो आज हमने जाना dysphagitis क्या है इसके क्या क्या कारण है इसको कैसे diagnose करते हैं और इसे कैसे इलाज करते हैं दोस्तो अगले वीडियो में हम isophagitis cancer और ecclesia cardia के बारे में बात करेंगे थैंक्यो एकने computer आविए को झाल झाल